ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली सुनेंगे सत्रह ग्यारह नाइनटीन सिक्सटी नाइन। फर्श से अर्श पर जाने की युक्तियाँ। यहाँ भट्टी में किस लिए आए हो? देह में रहते विधेही हो रहने के अभ्यास के लिए। जब से यहाँ पाँव रखते हो, तब से ही यह स्थिति होनी चाहिए। जो लक्ष्य रखा जाता है, उसको पूर्ण करने के लिए अभ्यास और अटेंशन चाहिए। बाप दादा हर एक को नई बात के लिए ही बुलाते हैं। अधर कुमारों को विशेष इसलिए बुलाया है। पहले तो अपने, अपना जो गृहस्थ व्यवहार बनाया है, उसमें जो उल्टी सीढ़ी चढ़ी है, उस उल्टी सीढ़ी से नीचे उतारने के लिए बुलाया है और उल्टी सीढ़ी से उतारकर फिर किसमें चढ़ना है? अर्श से फर्श पर, फिर फर्श से अर्श पर। उल्टी सीढ़ी का कुछ न कुछ जो ज्ञान रहता है, उस ज्ञान से अज्ञानी बनाने के लिए और जो सत्य ज्ञान है, उनकी पहचान देकर ज्ञान स्वरूप बनाने के लिए बुलाया है। पहले उतारना है, फिर चढ़ाना है। जब तक पूरे उतरे नहीं हैं तो चढ़ भी नहीं सकते। सभी बातों में अपने को उतारने के लिए तैयार हो। कितनी बड़ी सीढ़ी से उतार, उतरना है? उल्टी सीढ़ी कितनी लंबी है? अभी तक जो पुरुषार्थ किया है, उसमें समझते हो कि पूरी ही सीढ़ी उतरे हैं कि कुछ अभी तक उतर उतर रहे हैं। पूरी जब उतर जाएँगे तो फिर बढ़ने, फिर चढ़ने में देरी नहीं लगेगी। लेकिन उतरते उतरते कहाँ ना कहाँ ठहर जाते हो। तो अब समझा किस लक्ष्य से बुलाया है? तिरसठ जन्मों में जो कुछ उल्टी सीढ़ी चढ़े हो, वह पूरा ही उतरना पड़े, फिर चढ़ना पड़े। उतरना सहज है व चढ़ना सहज है? उतरना सहज है व उतरना भी मुश्किल है?
अभी आप जो पुरुषार्थ कर रहे हो, वह उतर कर चढ़ने का कर रहे हो कि सिर्फ चढ़ने का ही कर रहे हो? कुछ मिटा रहे हो, कुछ बना रहे हो, दोनों काम चलता है ना? आपको मालूम है लास्ट पौड़ी अर्थात सीढ़ी कौन सी उतरनी है? इस देह के भान को छोड़ देना है। जैसे कोई शरीर के वस्त्र उतारते हो तो कितना सहज उतारते हो, वैसे ही यह शरीर रूपी वस्त्र भी सहज उतार सको और सहज ही समय पर धारण कर सको। सबको यह अभ्यास पूर्ण रीति से सिखाना है। लेकिन कोई कोई का यह देह अभिमान क्यों नहीं टूटता है? यह देह का चोला क्यों सहज नहीं उतरता है? किसी का वस्त्र तंग टाइट होता है तो उतार नहीं सकते हैं। यह भी ऐसे ही है। कोई ना कोई संस्कारों में अगर यह देह का वस्त्र चिपका हुआ है अर्थात तंग टाइट है, तब उतार उतरता नहीं है। नहीं तो उतारना, चढ़ना व यह देह रूपी वस्त्र छोड़ना और धारण करना बहुत सहज है। जैसे कि स्थूल वस्त्र उतारना और पहनना सहज होता है, तो यही देखना है कि यह देह रूपी वस्त्र किस संस्कार से लटका हुआ है। जब सभी संस्कारों से न्यारा हो जाएंगे तो फिर अवस्था भी न्यारी हो जाएगी। इसलिए बाप दादा भी कई बार समझाते हैं कि सभी बातों में इजी रहो। जब खुद सभी में इजी रहेंगे तो सभी कार्य भी इजी होंगे। अपने को टाइट करने से कार्य भी टाइटनेस आ जाती है। वैसे तो इतने समय से पुरुषार्थ चलने वाले हैं, उन्हों को अब बहुत ही कर्तव्य में न्यारापन आना ही चाहिए। अभी इस भट्टी में जो भी टाइटनेस है वह भी, और जो उल्टी सीढ़ी की पौड़ियाँ रही हुई हैं वह उतारना भी और फिर लिफ्ट में चढ़ना भी है। लेकिन लिफ्ट में बैठने के लिए क्या करना पड़ेगा?
लिस, लिफ्ट में कौन बैठ सकेंगे? बाप के लिए सारी दुनिया में लायक बच्चे ही श्रेष्ठ सौगात हैं। तो लि, लिफ्ट में चढ़ने के लिए बाप की गिफ्ट बनना और फिर जो कुछ है वह भी गिफ्ट में देना पड़ेगा। गिफ्ट देनी भी पड़ेगी और बाप की गिफ्ट बनना भी पड़ेगा, तब लिफ्ट में बैठ सकेंगे, समझा? अभी देखना है दोनों काम किए हैं, गिफ्ट भी दी है और गिफ्ट बने भी हैं। गिफ्ट को बहुत संभाला जाता है और गिफ्ट को शोकेस में सजा कर रखते हैं। जैसी जैसी गिफ्ट वैसी वैसी शोकेस में आगे आगे रखते हैं। आप सभी भी अपने आप को ऐसी गिफ्ट बनाओ जो लिफ्ट भी मिल जाए और इस सृष्टि के शोकेस में सभी से आगे आ जाओ। तो शोकेस में सभी से आगे रहने के लिए अधर कुमारों को दो विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। शोकेस में जो चीज़ रखी जाती है उसमें क्या विशेषता होती है? अट्रैक्टिव। एक तो अपने को अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा और दूसरा एक्टिव। यह दोनों विशेषताएँ खास अधर कुमारों को अपने में भरनी है। यह दोनों गुण आ जाएँगे तो फिर और कुछ रह नहीं जाएगा। कहाँ कहाँ एक्टिव बनने में कमी देखने में आती है तो इस भट्टी से विशेष कौन सी छाप लगाकर जाएँगे? यही दो शब्द सुनाया, अट्रैक्टिव और एक्टिव। अगर यह छाप लगाकर जाएँगे तो आपकी एक्टिविटी भी बदल जाएगी। जितनी जितनी यह छाप व ठप्पा पक्का लगाकर जाएँगे उतनी ही एक्टिविटी भी पक्की और बदली हुई देखने में आएगी। अगर ठप्पा कुछ ढीला लगाकर जाएँगे तो फिर एक्टिविटी भी चेंज नहीं देखने में आएगी। यह तो सुना था ना, भट्टी में आना अर्थात अपना रूप रंग दोनों बदलना है। भट्टी में जो चीज़ आती है उनकी जो बुराई होती है वह गल जाती है। जो असली रूप है, असली जो कर्तव्य है, वह यहाँ से लेकर के जाना।
वह कौन सा रूप है? क्या बदलेंगे? अभी रंग बदलते रहते हैं, फिर एक ही रंग पक्का चढ़ जाएगा, जिसके ऊपर और कोई भी रंग चढ़ नहीं सकता, और जिस रंग को कोई मिटा नहीं सके और ना मिट सके, ना और कोई रंग चढ़ सके। सभी बातों में एक्टिव होना है। जैसा समय ऐसी सर्विस, उसमें एवर रेडी। कोई भी कार्य आता है तो एक्टिव हो जा, हो जाओ। उस कार्य को शीघ्र ही समझकर सफलता को प्राप्त कर लेते हैं। जो एक्टिव नहीं होते वो पहले तो कार्य को सोचते रहते हैं, सोचते सोचते समय भी गवाएंगे, सफलता भी नहीं होगी। एक्टिव अर्थात एवर रेडी, और वह हर कार्य को परख भी लेगा, उसमें जुट भी जाएगा और सफलता भी पा लेगा। तीनों बातें उसमें होंगी। जिसमें भारीपन होता है उनको एक्टिव नहीं कहा जाता। पुरुषार्थ में भी भारी, अपने संस्कारों में भी भारी, उनको एक्टिव नहीं कहा जाएगा। एक्टिव जो होगा वह एवर रेडी और इजी होगा। खुद इजी बनने से सब कार्य में इजी, पुरुषार्थ भी इजी हो जाता है। खुद इजी नहीं बनते तो पुरुषार्थ और सर्विस दोनों इजी नहीं होते, मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। सर्विस मुश्किल नहीं, लेकिन अपने संस्कार, अपनी कमजोरियां मुश्किल के रूप में देखने में आती हैं। पुरुषार्थ भी मुश्किल नहीं, अपनी कमजोरियां मुश्किल बना देती है। पुरुषार्थ भी मुश्किल नहीं, अपनी कमजोरियां मुश्किल बना देती है। नहीं तो कोई को सहज, कोई को मुश्किल क्यों भासता? अगर मुश्किल ही है तो सभी को सभी बातें मुश्किल हो, लेकिन वही बात कोई को मुश्किल तो कोई को सहज क्यों? अपनी ही कमजोरियां मुश्किलात के रूप में आती हैं, इसलिए यह दो बातें धारण करनी है। अट्रैक्टिव भी तब बन सकेंगे जब पहले अपने में विशेषताएं होंगी। आकर्षित बनने के लिए हर्षित भी रहना पड़ेगा। हर्षित का अर्थ ही है अतीन्द्रिय सुख में झूमना।
ज्ञान का सुमिरन करके हर्षित होना, अव्यक्त स्थिति का अनुभव करते अतीन्द्रिय सुख में झूमना, इसको कहा जाता है हर्षित। हर्षित भी मन से और तन से दोनों से होना है। ऐसा जो हर्षित होगा, वही आकर्षित बन सकता है। प्रकृति और माया के अधीन ना होकर दोनों को अधीन करना चाहिए। अधीन हो जाने के कारण अपना अधिकार खो लेते हैं तो अधीन नहीं होना है, अधीन करना है, तब अपना अधिकार प्राप्त करेंगे। और जितना अधिकार प्राप्त करेंगे, उतना प्रकृति और लोगों द्वारा सत्कार होगा। तो सत्कार कराने के लिए क्या करना पड़ेगा? अधीनपन छोड़कर अपना अधिकार रखो। अधिकार रखने से अधिकारी बनेंगे, लेकिन अधिकार छोड़ करके अधीन बन जाते हो। छोटी छोटी बातों के अधीन बन जाते हो, अपनी ही रचना के अधीन बन जाते हो। लौकिक बच्चे तो भले हैं, लेकिन अपनी ही रचना अर्थात संकल्पों के अधीन हो जाते हैं। जैसे लौकिक रचना से अधीन बनते हो, वैसे ही अब भी अपनी रचना संकल्पों के भी अधीन बन जाते हो। अपनी रचना कर्म इंद्रियों के भी अधीन बन जाते हो। अधीन बनने से ही अपना जन्म सिद्ध अधिकार खो लेते हो ना। तो बच्चे बने और अधिकार हुआ। सर्वदा सुख, शांति और पवित्रता का जन्मसिद्ध अधिकार कहते हो ना, तो अपने आप से पूछो कि बच्चा बना और पवित्रता, सुख, शांति का अधिकार प्राप्त किया। अगर अधिकार छूट जाता है तो कोई बात के अधीन बन जाते हो। तो अब अधीनता को छोड़ो, अपने जन्म सिद्ध अधिकार को प्राप्त करो। यह जो कहते हो कब प्रभाव निकलेगा? यह प्रभाव भी क्यों नहीं निकलता? कारण क्या है? क्योंकि अब तक कोई बातों में खुद ही प्रभावित होते रहते हो।
तो जो खुद प्रभावित होता रहता है, उसका प्रभाव नहीं निकलता। प्रभाव चाहते तो हो, इन सभी बातों में प्रभावित नहीं होना है। फिर देखो कितना जल्दी प्रभाव निकलता है। अपनी एक्टिविटी से अंदाज़ा निकाल सकते हो। ऐसा सौभाग्य सारे कल्प में एक ही बार मिलता है। सतयुग में भी लौकिक बाप के साथ रहेंगे, पारलौकिक बाप के साथ नहीं। चौरासी जन्मों में कितना श्रृंगार किया होगा। भिन्न भिन्न प्रकार के बहुत श्रृंगार किए। बाप दादा का स्नेह यही है कि बच्चों को श्रृंगार कर शोकेस में सृष्टि के सामने लाए। जब सभी संपूर्ण बनकर शोकेस अर्थात विश्व के सामने आएंगे तो कितने सजे हुए होंगे। सतयुग का श्रृंगार नहीं, गुणों के गहने धारण करने हैं। अच्छा, ओम शांति।